नमस्कार दोस्तों, Engineer Bharat में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि एक refrigerator यानी कि फ्रिज को चलाने के लिए आपको कितने सोलर पैनल की आवश्यकता होगी। हमारे पास काफ़ी कमेंट आते हैं, जब हम कोई इन्वर्टर की वीडियो डालते हैं तो उसमें पूछते हैं कि हमारा ये फ्रिज वो चल जाएगा या नहीं। तो टोटली जो फ्रिज होता है उसकी पावर कंजप्शन पे डिपेंड करेगा कि वो आपके इन्वर्टर से चल जाएगा या नहीं। तो यहाँ पे मैं आपको दो ऐसे फ्रिज के पावर कंजप्शन दिखाने वाला हूँ, वो भी मैं एनर्जी मीटर से दिखाऊंगा कि कितनी पावर ये कंज्यूम करते हैं। दोनों की जो कैपेसिटी है वो बिल्कुल सेम है, 190 लीटर के दोनों फ्रिज है, लेकिन एक जो फ्रिज है वो काफ़ी पुराना है, लगभग 15 साल पुराना है, और एक जो फ्रिज है वो बिल्कुल नया है। तो यहाँ पे इससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि अगर आपके पास में पुराना ही फ्रिज है तो आपको चलाने के लिए कितने सोलर पैनल की आवश्यकता होगी, और अगर आपके पास में नया फ्रिज है तो आपको कितनी आवश्यकता होगी, क्योंकि जो नए फ्रिज आते हैं उनमें टेक्नोलॉजी ज़्यादा अच्छी होती है, इसीलिए उनकी जो पावर कंजप्शन होती है वो हमेशा कम होती है। तो चलिए दोनों फ्रिज की पावर कंजप्शन देखिए। तो यहाँ पे ये हमारे पास एक पुराना फ्रिज है, वर्लपूल कंपनी का है ये, और यहाँ पे मैंने इसको एनर्जी मीटर के साथ में पहले ही कनेक्ट किया हुआ है। तो यहाँ पे आप ये देख सकते हैं इसके ऊपर अभी हमने फ्रिज को ऑन नहीं किया है, हालांकि ऊपर से ऑन है, लेकिन यहाँ पे जो हमने एक्सटेंशन बोर्ड लगाया है इसमें से अभी ऑन नहीं किया है। तो चलिए हम इस फ्रिज को ऑन कर देते हैं। तो देखिए जैसे ही फ्रिज स्टार्ट होता है तो लगभग 250 वोल्ट के करीब ये जाता है एकदम से, और फिर वापस ये अपने नॉर्मल लोड पे आ जाता है। तो जो नॉर्मल लोड है इसका लगभग 140 वोल्ट के करीब है ये। और जैसे ही हम इसके डोर को ओपन करते हैं तो इसके अंदर आपको पता है कि एक बल्ब लगा हुआ होता है, उसकी कुछ पावर कंजप्शन होती है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये देखिए जैसे ही हमने डोर को ओपन किया तो ये लगभग 5 वोल्ट के करीब इसके अंदर ये बल्ब लगा हुआ है। तो 5 वोल्ट की कंजप्शन ये करता है जब ये ऑन होता है। तो अब देखिए जब आपका फ्रिज नॉर्मली ठंडा हो जाता है तब ये कितनी पावर कंज्यूम करता है। तो देखिए यहाँ पे जो 10 वोल्ट है ये इसके अंदर लगे हुए बल्ब की है, 10 वोल्ट का ये बल्ब है। और अगर हम इसकी डोर को बंद कर देते हैं तो देखिए बिल्कुल वापस जीरो पे आ जाता है। तो जब तक फ्रिज का कंप्रेसर चलता है तब तक ये पावर कंजप्शन करता रहेगा। जो इसके अंदर पावर कंजप्शन, जितनी इसकी पावर कंजप्शन है लगभग 140 वोल्ट के करीब, ये इतनी पावर कंज्यूम करेगा लगातार जब तक इसका कंप्रेसर चलेगा। इसका जैसे कि आपको पता है, जैसे ही आपका फ्रिज एक नॉर्मल टेम्परेचर तक ठंडा हो जाता है, इसके अंदर भी आप सेट कर सकते हैं कि कितना आपको ठंडा करना है। तो जितना सेट किया हुआ है उस टेम्परेचर पर जब ठंडा हो जाता है तो इसका कंप्रेसर वो ऑटोमेटिकली बंद हो जाता है। उस टाइम पर जो फ्रिज है वो बिल्कुल जीरो पावर कंजप्शन करता है। तो इसके लिए आप लगभग 180 वोल्ट के सोलर पैनल का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि जो इसकी पावर कंजप्शन है वो लगभग 150 वोल्ट के करीब है। तो आप इसके लिए 180 वोल्ट के सोलर पैनल का इस्तेमाल कर सकते हैं। और सोलर पैनल आपको डायरेक्ट नहीं लगाना है, इसके लिए आपके पास में सोलर इन्वर्टर होना चाहिए या आप सोलर चार्ज कंट्रोलर का इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा हमारा फ्रिज है ये, और ये नया फ्रिज है, इसकी भी चलिए मैं आपको पावर कंजप्शन दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे ये इसके बल्ब का लोड है, आप देख सकते हैं लगभग 13 वोल्ट।
जैसे हमने इसको ऑन किया है, अब हमने इसको स्टार्ट किया तो आपने देखा एकदम से जो स्टार्टिंग में ये लगभग 422 वोल्ट तक गया था और एकदम अब नॉर्मल 100 वोल्ट के करीब ये आ गया है। तो आप देख सकते हैं जो नया हमारा फ्रिज है इसकी पावर कंजप्शन जो वर्लपूल वाला पुराना है उससे काफ़ी कम है, लगभग 50 वोल्ट तक कम पावर कंज्यूम ये करता है। और इसके अंदर भी वैसे ही काम करता है, जब तक ये कंप्रेसर चलेगा तब तक ये लगभग 100 वोल्ट की पावर कंज्यूम करेगा और जैसे ही हम जैसे ही इसका कंप्रेसर बंद होता है ये वापस जीरो पे चला जाएगा और इसका बल्ब भी लगभग पाँच से दस वोल्ट का ही होगा। तो इसके लिए आप डेढ़ सौ वोल्ट तक के सोलर पैनल का इस्तेमाल कर सकते हैं, इसके लिए डेढ़ सौ वोल्ट का ही सफिशेंट रहेगा। लेकिन अगर आप ज़्यादा लोड चलाना चाहते हैं, अपने घर के दूसरे उपकरण को चलाना चाहते हैं, तो आप ज़्यादा पैनल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपने देखा कि जो पुराना फ्रिज है उसकी पावर कंजप्शन ज़्यादा है, सेम कैपेसिटी के साथ में है, लेकिन जो नया है उसकी पावर कंजप्शन काफ़ी कम है। तो यहाँ पे अगर आपका नया refrigerator है या यूँ कहीं नया फ्रिज है तो आप कम पैनल लगाकर भी अपने फ्रिज को चला सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आपके पास में ज़्यादा पुराना फ्रिज है और ज़्यादा बड़ा है तो आप उसके जो लीटर हैं उसके अकॉर्डिंग सोलर पैनल लगा सकते हैं। यानी कि अगर आपका 300 लीटर का फ्रिज है तो आप उसके ऊपर तीन सौ सवा तीन सौ वोट का सोलर पैनल लगा सकते हैं, जिससे कि आपका काम आराम से चल जाएगा। लेकिन ये जो आप सोलर पैनल लगाएंगे ये सिर्फ आप फ्रिज चलाने के लिए लगाएंगे। अगर आप दूसरा लोड चलाते हैं तो उस, उस कंडीशन में आपको ज़्यादा सोलर पैनल की आवश्यकता होगी। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार की वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। धन्यवाद।